झरोट व आनंदपुर गांव के ग्रामीणों ने किया धरना शुरू। अंडरपास बनवाने की मांग को लेकर ग्रामीण हुए एकजुट। खरखुदा सोनीपत मार्ग पर स्थित आनंदपुर व झरोट गांव के ग्रामीणों ने नेशनल हाईवे तीन बी के विस्तारीकरण के दौरान उनके गांव के खेतों में जाने का रास्ता, शमशान में जाने का रास्ता व सिकलीगर बस्ती व हरिजन बस्ती में जाने के लिए रास्ता नहीं छोड़ा है, जबकि गांव से करीब 500 मीटर दूर मार्ग पर कट दिया गया है, जो सीधे हाईवे से कट है। इसके बाद दोनों तरफ सर्विस लेने लेन देने की बात नेशनल हाईवे कर रहा है, लेकिन गांव को नेशनल हाईवे से दो भागों में बांटा गया है, जिसके लिए अंडरपास की सुविधा नहीं दी जा रही। ग्रामीणों ने खेतों में जाने के लिए नेशनल हाईवे से क्रॉसिंग करनी पड़ेगी, जो सड़क दुर्घटनाओं को बढ़ावा देगी। इसलिए गांव में सीधा कट न देकर अंडरपास बनाया जाए ताकि ग्रामीणों को परेशानी का सामना न हो। गांव निवासी जगबीर, ब्रह्म, विजेंद्र, रमेश, सुभाष, कृष्ण सरपंच नरेंद्र राम सिंह का कहना है कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी अपनी मनमानी कर अंडरपास नहीं दे रही है। नहरी पटरी से भी रास्ता बंद किया जा रहा है। ऐसे में गांव वासियों को आने वाले समय में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। शमशान व हरिजन बस्ती में जाने के साथ साथ खेतों में जाने का रास्ता भी गांव के अड्डे से सीधा जाता है, लेकिन नेशनल हाईवे अथॉरिटी यहां से रास्ता नहीं दे रहा है। पाई व गुड़गांव माइनर की पटरी का रास्ता भी नहीं छोड़ा। नेशनल हाईवे अथॉरिटी द्वारा झरोट से गुजरने वाली पाई एवं गुड़गांव माइनर के रास्ते नहरी विभाग के कर्मचारियों को पेट्रोलिंग करने में भी समस्याएं आएंगी, लेकिन इस दिशा में अभी तक कोई कार्यवाही नहीं की गई है। नेशनल हाईवे तीन बी एक्सिन आनंद दहिया का कहना है कि दोनों गांव एक साथ हैं, जिनके गांव वासियों के लिए सर्विस लेन दी गई है, जो गांव के बाहरी छोर से आपस में कनेक्ट किया गया है। अंडरपास बनाने की जरूरत नहीं है, नहरी पटरी के लिए भी रास्ते की जरूरत नहीं। बाकी जिन्हें जरूरत होगी वे कर से सर्विस लेन का प्रयोग कर खेतों व बस्तियों में आ जा सकेंगे। दहाड़ी के पैसे लेने गई महिला लापता, पुलिस को दी शिकायत। खरखुदा के वार्ड 11 हाईवाई 15 ईदगाह कॉलोनी में रहने वाले सुनील कुमार का कहना है कि वह कपड़े बेचने की फेरी लगाने का काम करता है। मैं अपनी साइकिल लेकर काम पर गया हुआ था। उसके लड़के का फोन आया कि उसकी माँ कुसुलता यह कहकर घर से गई थी कि जहाँ उसे काम पर जाने के लिए जाती है वहाँ से अपनी दिहाड़ी के पैसे लेने जा रही है, लेकिन वापस नहीं आई। कई स्थानों पर पता किया तो उसका पता नहीं चला। मामले की शिकायत पुलिस को दी गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। रिढाऊ से लड़की लापता, मामला दर्ज। रिढाऊ गांव से एक 19 वर्षीय लड़की लापता हो गई है। परिजनों ने पहले तो लड़की को विभिन्न रिश्तेदारों में तलाश किया, लेकिन कहीं पर भी उसका पता नहीं चला तो मामले की शिकायत पुलिस को दी गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। दुकान के सामने से मोटरसाइकिल चोरी, मामला दर्ज। पुरानी सब्जी मंडी के पास स्थित परचून के व्यापारी संदीप की दुकान के सामने खड़ी उसकी मोटरसाइकिल चोरी हो गई। मामले की शिकायत पुलिस को दी गई है। संदीप पुत्र यादराम ने बताया कि रविवार को वह अपनी दुकान पर काम में व्यस्त था। कुछ देर बाद उसकी बाइक वहां पर नहीं मिली। मामले की शिकायत पुलिस को दी गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है।